विपक्ष की क्या भूमिका होनी चाहिए? हिंदुस्तान को या हिंदुस्तान की सरकार को ताकत देने वाली या मौका मौका वाली राजनीति करने वाली?
मोदी विरोध में देश विरोधी एजेंडा विपक्ष को आखिर क्यों कबूल है? क्या विपक्ष इतना अंधा हो गया कि अपनी देश की नजरअंदाजी करने पर उतारू है?
वल्चर्स कह दिया गया मीडिया के लोगों को, और मीडिया काम ना करे, इस पर भी तो बोलना पड़ेगा।
ये बात मन की बात में बताई जानी चाहिए। जब उनके कुछ लोग भूख से मर गए तो दिखाने वाले गिद्ध थे।
कुछ दिन पहले रास्ते में फंसे प्रवासी मजदूरों को वापस घर भेजे जाने पर याचिका के तहत सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस सुनवाई में सरकार की तरफ से तुषार मेहता मौजूद थे। इसी सुनवाई में सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने मीडिया और कुछ लोगों की आलोचना की है। रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने अर्जी दाखिल की है और मजदूरों की समस्याओं पर कोर्ट में बहस करना चाहते हैं, उनसे पहले पूछा जाए कि उन्होंने इन सब में क्या किया है। मेहता ने एक कहानी के जरिए मीडिया को गिद्ध यानी कि वल्चर बताया है। मेहता ने कहा, दक्षिण अफ्रीका के फोटो पत्रकार केविन कार्टर ने गिद्ध और बच्चे की एक तस्वीर खींची। उन्होंने इसकी फोटो खींची और ये फोटो न्यूयॉर्क टाइम में प्रकाशित हुई और फोटोग्राफर को पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। एक पत्रकार ने उनसे पूछा था कि बच्चे का क्या हुआ। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता, मुझे घर लौटना था। फिर रिपोर्टर ने उससे पूछा कितने गिद्ध थे? उसने एक कहा। रिपोर्टर ने कहा नहीं, वहां दो थे, एक ने कैमरा पकड़ा हुआ था। ये स्टोरी जो तुषार मेहता ने कोर्ट में सुनाई, असल में कितनी सच है और कितनी झूठ, ये आपको आगे बताएंगे। पर यहाँ एक सवाल खड़ा होता है कि मीडिया को गिद्ध बताए जाने पर इस पर मीडिया में कोई बवाल क्यों नहीं हुआ? ये तो बहुत अजीब बात है। शायद इसलिए कि तुषार मेहता सरकार की तरफ से थे। अगर यहाँ किसी कांग्रेस नेता ने मीडिया को ऐसा बोला होता तो मीडिया उन पर चढ़ जाता। हाल ही में जब राहुल गांधी ने ही कोरोना संकट और भारत china के विवाद पर बात की तो मीडिया ने राहुल गांधी की आलोचना करनी शुरू कर दी।
कि एक बार फिर से सेना के शौर्य पर इन विपक्षी पार्टियों ने सवाल उठाए हैं, क्योंकि बड़ी बहस के बड़े सवाल क्या हैं? सीमा पर 2.5 कदम पीछे चीन, फिर भी नहीं यकीन, ऐसा क्यों भाई? सवाल ये कि विपक्ष को सरकार नहीं चीन से दुष्प्रचार पर भरोसा है। अब क्या ये दिन आ गए इस देश के? विपक्ष इस तरह की राजनीति क्यों कर रहा है? सवाल ये भी महत्वपूर्ण होगा। तीसरा ये, मोदी विरोध में देश विरोधी एजेंडा विपक्ष को आखिर क्यों कबूल है? क्या विपक्ष इतना अंधा हो गया कि अपनी देश की नजरअंदाजी करने पर उतारू है?
हम चारों तरफ से ऐसे पड़ोसियों से घिरे हैं जो इस वक्त हमारे नाक में दम किए हुए हैं। सरकार भी आप जानते हैं कि यहां फूक फूक कर कदम रख रही है। इनफैक्ट BJP के वो तमाम बयान बहादुर जो हर ऐसे मुद्दे पर अपनी बात रखते थे, बयान किया करते थे, वो भी चुप हैं। ऐसे में विपक्ष की क्या भूमिका होनी चाहिए? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। हिंदुस्तान को या हिंदुस्तान की सरकार को ताकत देने वाली या मौका मौका वाली राजनीति करने वाली? सिर्फ राहुल ही नहीं, AIMIM के असदुद्दीन ओवैसी ने भी तंज कसा है सरकार पर। ऐसा किया जाए कि सरकार घिरी हुई और कमजोर नजर आए वाली राजनीति हो रही।
कि अगर चीन के खिलाफ पूरी दुनिया भारत के साथ है तो इस देश का विपक्ष क्यों नहीं है? अगर चीन को विश्वास है सीमा विवाद बातचीत से हल हो जाएगा, तो वाड्रा परिवार को अपनी सरकार पर ही विश्वास क्यों नहीं है? भारत में जो लोग चीन के साथ खड़े हैं, क्या उन्हें अपनी सेना की ताकत पर भरोसा नहीं है? और आज का सबसे बड़ा सवाल, सरकार विरोध के नाम पर देश का और देश की सेना का विरोध क्यों कर रहे हैं कुछ लोग? यह सवाल सिर्फ मैं नहीं पूछता है भारत।
कांग्रेस नेता और वकील कपिल सिब्बल ने तुषार मेहता के इन बयानों पर उनकी आलोचना की है।
अगर आप हमारे जर्नलिस्ट को गिद्ध कहलाएंगे तो कहीं ना कहीं आपकी परिभाषा जो हमारी संस्कृति के साथ जुड़ी हुई है वो आप भूल चुके हैं, और मैं इसकी घोर निंदा करता हूं। अगर आप कहेंगे कि राज्यों में जो हमारे हाई कोर्ट्स हैं वो एक पैरेलल सरकार चला रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये परिभाषा भी अपने आप में घमंड का एक चिन्ह है, और घमंड के साथ कभी सरकारें चलती नहीं, और ऐसी परिभाषा का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। हमें मालूम है कि कुछ पहले दिनों में हुआ कि हमारे एक दिल्ली हाई कोर्ट के जज साहब थे, उनको कहा गया कि अगर आप ऐसे फैसले देंगे तो उसका कॉन्सिक्वेंस भी होगा, और कॉन्सिक्वेंस हुआ कि उनका तबादला हो गया।
आज तक पर ओवैसी का इंटरव्यू हुआ। इस इंटरव्यू में ओवैसी ने एंकर अंजना के सामने तुषार मेहता द्वारा मीडिया को गिद्ध बताने का जिक्र किया, पर अंजना ने इस बात पर कोई ध्यान नहीं दिया।
रिज़्क देने वाला वो है, ये लोग क्या करेंगे? बहुत से बहुत क्या करेंगे आप? आपके अख्तियार जो कर लें कर लीजिए, मगर सच को तो बोलना पड़ेगा ना। आप देखिए, एक बात सुनिए मैडम, आपके ताल्लुक से, माने आपकी फ्रेटर्निटी के ताल्लुक से कहा गया कि आप लोग वल्चर्स हैं, आप माइग्रेंट लेबर्स की बात कर रहे हैं, तो क्या आप वल्चर्स हो गए? क्या मीडिया अपना काम ना करे? सरकार सुप्रीम कोर्ट में जाकर झूठ कहती है, 31 मार्च को कहा कि कोई रोड पर नहीं है, जबकि लोग रोड पर हैं। वल्चर्स कह दिया गया मीडिया के लोगों को, और मीडिया काम ना करे, इस पर भी तो बोलना पड़ेगा। तो इस माहौल ऐसा है मैडम कि सिर्फ तारीफ करो, पावर में वो चाहता है कि उनके खिलाफ कोई अपोजिशन की आवाज ना आए और सब कव्वाली पार्टी बन जाए, मुशायरा करे, वाह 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 करें। ये मुझसे नहीं हो सकेगा, बोलना पड़ेगा। गलती जहां पर BJP की होगी, मोदी सरकार की होगी, बोलेंगे। हाँ, मैं भी गलती कर रहा हूँ, बोलिए मेरे खिलाफ, आप कौन रोक रहा है आप?
एनडीटीवी पर वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार ने भी अपने प्राइम टाइम में तुषार मेहता द्वारा मीडिया को गिद्ध बताए जाने का जिक्र किया और उनकी आलोचना भी की।
तुषार मेहता ने एक उदाहरण से मीडिया को लेकर भी काफी कुछ कहा। तुषार मेहता ने जो कहा, और सरकार को भी सोचना पड़ेगा कि क्या यह मर्यादित था उनका ऐसा कहना। उन्होंने मीडिया को एक रूपक के सहारे कह दिया कि ये गिद्ध हैं।
वल्चर हैं, ये गिद्ध की निगाह से पैदल चलने वाले लोगों को की कहानी बता रहे थे। भारत के मजदूरों को ये बात मन की बात में बताई जानी चाहिए। अगर यही बात सच है तो उन्हें ये बात बता देनी चाहिए कि जब वो पैदल चलते हुए चले आ रहे थे, जब उनके कुछ लोग भूख से मर गए तो दिखाने वाले गिद्ध थे।
अभिसार शर्मा ने भी अपने शो में तुषार मेहता की आलोचना की और मजदूरों के दर्द की बात करी।
एक ट्रेन रुकी हुई है और ये गरीब मजदूर वहां पर भुट्टा भुनकर खा रहे हैं। ये बदतर हालत है। अब ये दूसरी तस्वीर देखिए, मुजफ्फरपुर की है। एक बच्चा 3 दिन 4 दिन के बाद 22 को इसकी ट्रेन दिल्ली से निकलती है, 25 को मुजफ्फरपुर पहुंचती है। बच्चा भूखा था, 2.5 साल का, मर गया, मगर केंद्र सरकार इसे मानने को राजी नहीं है। इस तरह से जब गरीब मजदूर मर जाता है और सोशल मीडिया पे या मेरे जैसे पत्रकार उनके दर्द को आपके सामने रखते हैं, तो ये केंद्र सरकार उन्हें गिद्ध कहता है, ये केंद्र सरकार उन्हें कयामत का पैगंबर कहता है। कयामत तो दिख रही है भारत की सड़कों पर, भारत के गाँव में, भारत की ट्रेनों में। उसको आप कैसे भूल सकते हैं तुषार मेहता साहब?
तुषार मेहता ने जो कहानी कोर्ट में सुनाई उसका ऑल्ट न्यूज ने विश्लेषण किया। ऑल्ट न्यूज ने लिखा है कि हमें पता चला है कि सॉलिसिटर जनरल ने जो कहानी सुप्रीम कोर्ट में सुनाई थी वह प्रधानमंत्री Narendra Modi के समर्थकों के बीच व्हाट्सएप पर पिछले एक हफ्ते से घूम रही थी। यह हैरान करने वाली बात है कि भारत के सॉलिसिटर जनरल एक वायरल व्हाट्सएप मैसेज को देश की सर्वोच्च अदालत के सामने कोट कर रहे हैं। ऑल्ट न्यूज ने इस कहानी का फैक्ट चेक भी किया। तुषार मेहता ने जो कहानी सुनाई उसमें उन्होंने कहा था कि पत्रकार ने उनसे पूछा था कि बच्चे का क्या हुआ। उन्होंने जवाब में कहा कि मुझे नहीं पता, मुझे घर लौटना था। फिर रिपोर्टर ने उसने पूछा कितने गिद्ध थे, उसने एक कहा। रिपोर्टर ने कहा नहीं, वहां दो हैं, एक ने कैमरा पकड़ा था। ऑल्ट न्यूज के मुताबिक सॉलिसिटर जनरल ने दावा किया है कि एक बातचीत में दूसरे पत्रकार ने केविन को गिद्ध कहा था। ऐसी किसी बातचीत का कोई रिकॉर्ड उपलब्ध नहीं है। दुनिया की सबसे प्रतिष्ठित तस्वीरों पर लिखे एक आर्टिकल में टाइम मैगजीन ने लिखा है, जैसे ही उसने बच्ची की तस्वीर खींची, एक गिद्ध वहां पर आकर बैठ गया। कथित तौर पर कार्टर को सलाह दी गई थी कि बीमारी की आशंका की वजह से पीड़ितों को ना छुएं। कार्टर ने बच्चे की मदद के लिए गिद्ध को दूर भगा दिया। वह बच्चे को उठा नहीं सकता था क्योंकि पत्रकारों को सलाह दी गई थी कि बीमारी की आशंका की वजह से अकाल पीड़ितों को ना छुएं। खैर, तुषार मेहता ने बिना फैक्ट चेक किए कहानी को पढ़ दिया। मीडिया ने भी इस पर कोई ध्यान नहीं दिया, ना ही उनका फैक्ट चेक किया, ना ही मीडिया को गिद्ध बताने के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया ने कोई आलोचना की। खैर, हम तो यही उम्मीद करेंगे कि मीडिया विपक्ष के साथ साथ सरकार से भी सवाल करे और जनता की परेशानियों को उठाए। Bureau report, Punjab Today TV.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.